साथियों, वेंकैया जी की बात हो और उनकी वाणी, उनकी वाक्पटुता, उनकी विटीनेस, अगर उसकी हम चर्चा न करें तो शायद हमारी बात अधूरी रह जाएगी। वेंकैया जी की alertness, उनकी spontaneity, उनकी quick counter-wit, उनके one-liners, मैं समझता हूं उसका कोई मुकाबला नहीं है। मुझे याद है जब वाजपेयी जी की गठबंधन सरकार थी तो वेंकैया जी का ऐलान था, एक हाथ में BJP का झंडा और दूसरे हाथ में NDA का एजेंडा। और 2014 में सरकार बनने के बाद कुछ दिनों बाद ही उन्होंने कहा, Maker of Developed India, यानी MODI, मोदी। मैं तो खुद हैरान रह गया कि वेंकैया जी इतना कैसे सोच लेते हैं। वेंकैया गारू, इसलिए ही वेंकैया जी की स्टाइल में मैंने एक बार राज्यसभा में कहा था, वेंकैया जी की बातों में गहराई होती है, गंभीरता भी होती है, इनकी वाणी में विजन भी होता है और वीट भी होता है, वार्म्थ भी होता है और विजडम भी होता है। साथियों, अपनी इसी खास स्टाइल के साथ आप जितने समय राज्यसभा के सभापति रहे, आपने सदन को पॉजिटिविटी से भरपूर रखा। आपके कार्यकाल में सदन ने कितने ही ऐतिहासिक फैसले लिए। पूरे देश ने देखा था, जम्मू कश्मीर से 370 हटाने का बिल लोकसभा की जगह पहले राज्यसभा में पेश हुआ था।
और आप जानते हैं, उस समय राज्यसभा में हमारे पास बहुमत नहीं था, लेकिन 370 हटाने का बिल राज्यसभा में आन बान शान के साथ बहुमत से पारित हुआ था। इसमें कई साथियों, पार्टियों और सांसदों की भूमिका तो थी ही, लेकिन ऐसे संवेदनशील मौके पर सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए वेंकैया जी जैसा अनुभवी नेतृत्व भी उतना ही जरूरी था। आपने इस देश की, इस लोकतंत्र की ऐसी अनगिनत सेवाएं की है।